हजारों साल पहले की बात है, एक छोटा सा गांव था जहां एक सबसे प्यारी बच्ची रिया रहती थी। रिया बहुत उत्साही और सपनों में खोई रहने वाली थी। एक दिन जब वह अकेली खेत में चली गई तो उसे एक छोटी सी जड़ दिखाई दी। रिया ने जड़ के पास जाकर देखा तो वह जड़ उसे एक रहस्यमय और चमत्कारिक दुनिया ले जाने की कहानी सुनाती थी। इस जड़ का नाम था जादुई पेड़। वह कहती थी कि यदि कोई इस पेड़ को हल्का सा सहलाता है तो यह उसे चमत्कारी दुनिया में ले जाता है। रिया बहुत खुश हुई और वह जड़ को हल्का सा सहलाने लगी और हो गया वही जो कहानी में बताया गया था। रिया की आंखों के सामने एक मानव और एक यक्ष की दुनिया खुल गई। वह दिन भर दोनों दुनियाओं में खेलने में लगी। रिया को यक्षों की दुनिया में अनेक रंग बिरंगे वन, जादुई पशुओं और मिठास से भरी नदियों का आनंद मिला। मानवों की दुनिया में उसे प्रेम, सौंदर्य और विद्या का अनुभव हुआ। यह जादुई पेड़ उसे अद्वितीय और सुंदर अनुभवों से भर देने वाला था। बहुत समय बाद जब रिया वापस घर जा रही थी, उसे पता चला कि जड़ ने उसे अपनी जद्दोजहद के बावजूद यह बताना ही नहीं था कि जादुई पेड़ को सहलाने से वह वास्तविक चमत्कार की दुनिया में पहुंच गई है। रिया आंखें फड़काते हुए घर पहुंची और जद्दोजहद के बावजूद वह कुछ सोचने लगी। क्या जद्दोजहद करने से हमारे सपने सच हो जाते हैं? या क्या हमें अपने सपनों को बदलने के लिए अपनी मेहनत करनी चाहिए? रिया ने अपने दोस्तों के साथ यह चर्चा की और उन्होंने संगीत के बारे में सोचा। उन्होंने सोचा कि अगर कोई अद्वितीय और सुंदर संगीत गाता है तो वह चमत्कार की दुनिया में पहुंच जाएगा। रिया और उसके दोस्त ने मेलोडियस पेड़ को खोज निकाला और उसे हल्का सा सहलाने लगे। और हो गया वही जो वे सोच रहे थे। एक जगमगाती संगीत की दुनिया उनके सामने खुल गई। रिया और उसके दोस्त ने धीरे धीरे संगीत की दुनिया में खो जाने का आनंद लिया। लेकिन एक दिन जब वे संगीत की दुनिया से बाहर निकले, उन्हें एक सच्चाई का आभास हुआ। चमत्कार की दुनिया से अच्छी संगीत की दुनिया तक आने के लिए मेहनत और रियाजत की जरूरत होती है। उन्होंने समझा कि सपनों को पूरा करने के लिए केवल चमत्कारिक वस्त्र या जादुई औजार काम नहीं आते। उन्हें अपनी मेहनत, समर्पण और सच्ची प्रगति के रास्ते पर चलना होता है। इस अनुभव के बाद रिया ने देखा कि जीवन में सपनों को पूरा करने के लिए संघर्ष करना आवश्यक होता है। उसने देखा कि सच्ची खुशियों का आधार अपने प्रयासों, संघर्षों और सक्रियता में होता है। वह अपने सपनों के पीछे अटूट निरंतरता से लगी रही और धीरे धीरे उन्हें पूरा करने का सफर शुरू किया। उसके प्रयासों और समर्पण के बाद उसने अपने सपनों को हकीकत में बदला। इस कहानी का मोरल है कि सपनों को पूरा करने के लिए आपको मेहनत, समर्पण, सक्रियता और संघर्ष करने की आवश्यकता होती है। जद्दोजहद और चमत्कार तो बस कहानियों में होते हैं, जिंदगी में नहीं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।